नमस्कार मित्रो, मैं वैद अर्जुन सिंग, एक बार फिर आपकी सेवा में हाजिर हूँ दोस्तो अपने पिछले वीडियो में मैंने आपको नीला थोथा यानी कोपर सलफेट से शुद्ध तांबा प्राप्त करके दिखाया था और उसके बाद उसी शुद्ध तांबे को दोस्तो, मैंने वरगद के दूद में रगल करके आपको ये टिक्या बना करके दिखायी थी और ये आप आप देख सकते हैं, ये टिक्या बन चुकी है और सूप बी चुकी है, ये गिर करके तूट गई है लेकिन कोई प्रोब्लम न देगी, ये हम पहले भी काफी बार बना करके इस्तमाल करवा चुके हैं, और जिन भाईयों ने पिछले वीडियो यहां तक के टिक्या बनाने तक के वीडियो ना देखे हूं, लिंक में डिस्क्रिप्शन में देदूँगा, आप बहाँ पर जा करके देख सकते हैं, और इस टिक्या को दोस्तो साथ आगे दी जाएंगी, और पहली आग किस तरह देनी हैं, वो मैं आप लोगों को बता रहा हूं। सबसեbür आपने आधा किलो आख के फूल ले लेने हैं, इसे मदार भी बолते हैं, आख्ड़ा भी बलते हैं, और आख भी बलते हैं, अभी दोस्तो मोटा कूट करके लूदा बना लेना है अब दोस्तों आपने आदे लूदे को हांडी में नीचे की तरफ जमा देना है और उसी लूदे पर आपने ये टिक्या रख देनी है और बाकी बचा लूदा आपने टिक्या के ऊपर से अच्छी तरह से जमा देना है अब दोस्तों पर दो दिन से बारिश हो रही है और सूरज भी काफी दिनों से नहीं निकला है इसलिए हम अभी आप गिल हिकमत इसकी करेंगे तो यह सूख नहीं पाएगी और काफी दिन ऐसे ही रखी रहेगी तो फिर इसकी जो गिल हिकमत है वो कमजोर हो जाएगी और कमजोर हो जाने पर भसन जल जाती है इसलिए जैसे ही शूरज निकलता है फिर मैं इसे तैयार करूँगा और आप लोगों को दिखाऊंगा भी तो दोस्तो जब आपकी ये गिल हिकमत अच्छी तरह से सूख जाए फिर आपने इसे 10 किलो उपलो की आग देनी है आप इसे बिरोसी में आग दे सकते है या फिर जमीन में गड़ा करके भी आप इसे आग दे सकते है आपने 10 किलो उपले ले लेने है और उनके छोटे छोटे टुकडे कर लेने है टुकडे करने के बाद आपने आदे टुकडे किसी गड़े में नीचे की और डाल देने हैं उपर से आपने ये अपनी गिल हिकमत की हुई हांडी रख देनी है और बाकी बचे उपले के टुकडे आपने उपर से रख देने हैं तक तक आपने हांडी को बाहर नहीं निकालना है और जब आग ठंडी हो जाए आपने इस हांडी को बाहर निकाल लेना है और इसकी गिल हिकमत को हटा करके आपने अपनी टिक्या को बाहर निकाल लेना है अब दोस्तों आपने उस टिक्या को घरल में डाल करके लगब आदा घ और फिर से टीकिया को बाहर निकालके फिर से रगड़ना है फिर से बरगत का दूट डालके फिर से आपने आग के फूल के लूदे में फिर से इसे आग देनी है और इस तरह दोस्तों आपने आग के फूल में इसे तीन आगे देनी है अब दोस्तों तीन आगे कम्प्लीट होन के बाद में आपने इस बार अपनी टीकिया को आकड़े के दूद में ही रगड़ना है पुरू के तीन बार आपने बरगत के दूद में रगड़ा था अब आपने आक के दूद में रगड़ करके इसकी फिर से टीकिया बना लेनी है और अब दोस्तों आपने इसे चार आगे अजूबैन और लॉंग के लूदे में देनी है आपने धाई सो गिराम अजूबैन ले लेनी है और धाई सो गिराम लॉंग ले लेनी है और उसे कूट करके आपने लूदा बना लेना है और अब चार आगे इसे इसी तरह लॉंग और अजूबैन में देनी है और अब दोस्तों ये चार आगे आपने सिर्फ 6 किलो उपलो की देनी है पहली तीन आगे आपने 10 किलो की दी थी और बाकी की चार आगे आपने 6 किलो उपलो की देनी है और साथ आगे दोस्तों कम्पलीट होने के बाद आपने इस टीखिया को निकाल करके लगभग दो घंटे के लिए खरल में रगड़ना है और अच्छी तरह रगड़ने के बाद दोस्तों आपने इसे चेक करना है कि आपकी भस्न ठीक से बन पाई है या नहीं चेक करने के लिए दोस्तों आपने लगबख आधा चम्मच दही ले लेनी है जो बिलकुल सफेद हो और उसे में आपने थोड़ी सी आपने ये भस्म डाल देनी है लगबख एक से दो रखती और उसे आपने उस दही में अच्छी तरह से घोल देना है फिर आपने उस दही को लगबख 30 गंटे के लिए ऐसे ही रख देना है धूप में नहीं रखना च्छाओं में रखना है और 30 गंटे बाद दोस्तों आप देखेंगे अगर आपकी वो भस्म सोरी दही नीली हरी या लाल हो जाए तो आपकी भस्म कच्ची है वैसे तो दोस्तों इस तरह से साथ आगे देने के बाद कभी भस्म कच्ची नहीं रहती है कि ये तीसरी बार आग देने में ही भस्म हो जाती है लेकिन फिर भी इसे साथ आगे दी जाती है तो ये कच्ची कभी नहीं रहती है और फिर भी अगर बाइचांस कच्ची रहती है तो आपने इसे फि मुह में नहीं डालना है कि आप मुह में डालो उपर से मक्षन खालो इस तरह नहीं खाना है आपने इसकी खुराक को मक्षन मलाईया दूद में मिला लेना है अच्छी तरह से और फिर उस चीज़ को इस्तमाल करना है और इसकी खुराक आपने सिर्फ एक टाइम लेनी है दिन में सिर्फ एक बार खाना खाने के लगबग एक से दो घंटे बाद और दोस्तों ये इतनी ताकतबर भस्म होती है जो कुछी खुराकों में कैसी भी नामर्दी को जड़ से खत्म कर देती है मरे हुए लिंग में भी भ अच्छी लगी होता हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और किसी भी जानकारी के लिए आप हमें वाटसप पर मैसिज कर सकते हैं धन्यवाद